तो दोस्तों बाल विकास मंत्रालय भर्ती के बारे में बात करने वाले हैं कि कैसे आपको आवेदन करना है। आपके आवेदन की अंतिम तिथि भी 25 दिसंबर रहने वाली है। जी हाँ दोस्तों, सीधी भर्ती आपकी रहेगी, डायरेक्ट ज्वाइनिंग आपकी करवाई जाएगी आठवीं, दसवीं, बारहवीं के मार्क्स के अकॉर्डिंग। पूरा वीडियो एक बार देख लीजिएगा। महिला और पुरुष दोनों की वैकेंसी रहने वाली है। ऑल इंडिया लेवल के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। शुरू से लेकर के अंत तक वीडियो को जरूर देखिएगा, एक एक स्टेप आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों जो आपकी वैकेंसी रहने वाली है, ऑल इंडिया लेवल के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। तीन से चार स्टेट में आपके दोस्तों वैकेंसी निकली है। और वैकेंसी के लिए दोस्तों यहाँ पर नोटिफिकेशन कैसे डाउनलोड करना है, आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, एज लिमिट का क्राइटेरिया क्या मांगा गया है, पूरा डिटेल में दोस्तों इस वैकेंसी की मैं जानने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं कि आपको क्या करना है, नोटिफिकेशन पैनल में जाना है, वहां पे जाके आप डायरेक्ट इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों काफ़ी अच्छे पदों पे आपकी वैकेंसी है, आपको पूरा डिटेल में बताने वाले हैं कि कैसे आपको वैकेंसी के लिए आवेदन करना है और कैसे आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आपकी महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के अंतर्गत 5000 पदों पे आपके आवेदन शुरू हो चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं कि काफ़ी टाइम से आपके आवेदन मांगे जा रहे वैकेंसी के लिए। जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है आवेदन कर सकते हैं। टोटल मिला के आपके 5000 पद रहने वाले हैं। ऑनलाइन आपको आवेदन करना पड़ेगा। दोस्तों वैकेंसी के लिए जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, आठवीं पास, दसवीं पास और बारहवीं पास रखा गया है। और आपके दोस्तों विभागीय वेबसाइट रहने वाली महिला और बाल विकास मंत्रालय की W W dot W C D dot N I C dot in. इसके अलावा भी दोस्तों आपके इंडिविजुअल वेबसाइट भी दे रखी है जिस पे जाके आपको आवेदन करना पड़ेगा, वो भी मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में। तो दोस्तों आपकी इस वैकेंसी के लिए जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, आंगनवाड़ी सुपरवाइजर के लिए बारहवीं पास, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता के लिए दसवीं पास और आंगनवाड़ी सहायिका के लिए आठवीं पास। सुपरवाइजर के पद दोस्तों यहाँ पे मेल और फीमेल दोनों ही निकले, बाकी के कार्यकर्ता और सहायिका के यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट्स के लिए रहने वाले हैं। आपकी जो चयन प्रक्रिया रहेगी, लिखित परीक्षा आपका ऑनलाइन मोड रहने वाला, उसके बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी कंडक्ट करवाया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ऑल इंडिया लेवल के कैंडिडेट एलिजिबल रहने वाले इस वैकेंसी के लिए। इस वैकेंसी के लिए दोस्तों वेतन मान भी रखा गया आंगनवाड़ी सुपरवाइजर के लिए अट्ठाईस हज़ार रुपये पर मंथ, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता के लिए अट्ठारह हज़ार और आंगनवाड़ी सहायिका के लिए यहाँ पे पंद्रह हज़ार आठ सौ रुपये पर मंथ रहेगा। दोस्तों ये आपका यहाँ पे बेसिक पे रहने वाला है। इस वैकेंसी के लिए आयु सीमा यहाँ पे अठारह से चालीस वर्ष के बीच में रखी गई है। ओबीसी के लिए तीन साल का, एससी एसटी को पाँच साल का और यहाँ पे शारीरिक अशक्त उम्मीदवार को दस साल की छूट मिलेगी। दोस्तों वैकेंसी के लिए आवेदन शुल्क बता दूं, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस उम्मीदवार को दो सौ रुपये चार्ज लगेगा, वहीं एससी एसटी और महिला के लिए पचास रुपये चार्ज आपका लगेगा। ऑनलाइन पेमेंट आपको करना पड़ेगा। और आवेदन की जो तिथि रहने वाली है पच्चीस दिसंबर आपकी लास्ट डेट रहने वाली, उसके पहले ही आप आवेदन कर लीजिएगा। आवेदन आपके शुरू हो चुके हैं, वो आपको बता देते हैं कि कैसे आपको आवेदन करना है। और दोस्तों आवेदन कैसे करना है इसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, वहां से डायरेक्ट आप आवेदन भी कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, महिला और बाल विकास मंत्रालय की तरफ से आपके आंगनवाड़ी विभाग में दोस्तों वैकेंसी निकल चुकी है। आवेदन जरूर कीजिएगा, मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट की वैकेंसी रहने वाली है। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।